दोस्तों, आपका पैसा जो है ना, आप एफडी में और म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट कर लो, मत ई बाइक में इन्वेस्टमेंट मत करना। नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा bajaj avenger 180 और 160 street के बारे में। और हालांकि इसमें दो ही मॉडल अभी चलता है, 160 street और 220 street और 220 क्रूज़। मतलब तीनों मॉडल जो है अभी बजाज ने मार्केट में इसका जो बाइक जो है चल रहा है। तो मैं आपको ओवरऑल रिव्यू बताऊंगा इसका। हालांकि इससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियो जो है मेरे चैनल में ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, तो मैं जो है इसका अच्छी खासी रिव्यू जो है आपको दे पाऊंगा। मैं कोशिश करूंगा आपको अच्छी खासी रिव्यू देने के लिए। और इसके दौरान अगर कोई भी अगर मिस्टेक होता है मुझसे तो आप नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए, मैं आपको कोशिश करूंगा वो प्रॉब्लम आपका सॉर्ट आउट करने के लिए। तो हालांकि जो है बता देता हूँ, ये बाइक जो है मेरे पास चार साल ऑलरेडी हो चुका है। और इस बाइक को मैंने क्यों आपको बताया कि आप पैसा जो है आप इसमें इन्वेस्ट मत करिए, किसी दूसरी बाइक में इन्वेस्टमेंट करिए। अगर नहीं हो पाता है तो आप एफडी में और म्यूचुअल फंड में, अच्छी खासी म्यूचुअल फंड अभी मार्केट में चल रहा है और अच्छी खासी एफडी मतलब रिटर्न जो है आ रहा है, आप उसमें डाल दीजिए, मगर इस बाइक में खर्चा मत कीजिए। तो पहले मैं आपको बताऊंगा इसकी क्या-क्या ख़राब है और क्या-क्या मतलब अच्छा ही है। तो पहले अच्छा ही बता देता हूँ, क्योंकि देखिए अगर आप बाइक दूसरी बाइक को कंपैरिजन करते हो तो ये बाइक थोड़ा सा लंबा है और क्रूजर टाइप का जो फीलिंग आता है इस बाइक में ही आएगा आपको, मतलब गॉड फील लाइक गॉड इसका जो टाइटल है तो वो भी आपको आने वाला है, क्योंकि आपको इसमें बैठने का तरीका और एकदम सा मतलब कंफर्ट देने वाला है, मतलब आपको लॉन्ग राइड में कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। और आप अगर कोई सिटी राइड में करते हो तो थोड़ी सी उसमें आपको दिक्कत आ सकता है, क्योंकि बहुत लंबा बाइक है तो आपको घुमाने और रिटर्न करने में, टर्न करने में आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकता है। और ये ये अच्छी की बात। और इस लंबाई रिलेटेड अगर बुराई की मैं बात करता हूँ तो ये बहुत लंबा है, ताकि इसके कारण क्या होता है ना, अगर आप कहीं ट्रैफिक में स्टक हो जाते हो और आपको बाइक वहाँ से टर्न लेना है तो आप नहीं ले पाओगे। तो हालांकि ये मैं ये बोल रहा हूँ कि ये जो बाइक है वो सिटी के लिए अच्छा है, यानी कि अगर आप वो कहीं बड़ी-बड़ी शहरों में रहते हो और मतलब रूरल एरिया में नहीं रहते हो तो आपके लिए ये बाइक जो है बहुत ही अच्छा है। लेकिन वही अगर कंपैरिजन करता हूँ मैं आपको कि अगर आप विलेज रूरल एरिया में रहते हो तो बाइक जो है आपके लिए सही नहीं है। दोस्तों अगर सर्विस की बात यहाँ पे करते हो तो सर्विस तो आपको रूरल एरियाज़ में और सिटीज़ में सर्विस तो आपको मतलब उतनी अच्छा नहीं मिलेगा। मैं मतलब मैं बिलोंग्स करता हूँ रूरल एरिया से, तो वही वहाँ की बात मैं करता हूँ, तो वहाँ पे आपको उतनी अच्छा सर्विस जो है नहीं मिलेगा। तो आपको अगर आप मतलब कोई बड़ा शहर में रहते हो तो ये तो आपके लिए सही है कि आपको सर्विस वगैरह अच्छे से मिल जाएगा। तो सर्विस जो है बजा बजाज सर्विस सेंटर वालों को भी सही से पता नहीं है, क्योंकि अगर आप उनको पूछोगे तो भाई ये इशू है वो इशू है, तो वो बताएंगे अभी हमारे पास पार्ट्स नहीं है, आप वेट कीजिए, वो पार्ट्स आएगा हम आपको बुलाएंगे। तो ये तो फिर लेंदी प्रोसेस हो गया। अगर कोई दूसरी बाइक आप लेके जाते हो तो वो लगभग एक या दो एक दिन में ही आपको पार्ट्स और सारी चीज़ें जो है आपको दे देते हैं। लेकिन बजाज के साथ यही इशू है कि उनका सर्विस सेंटर वालों को भी थोड़ा सा काम पता नहीं है, और जो भी पता है उनके पास स्पेयर पार्ट्स की अवेलेबिलिटी जो है वो बहुत ही कम है। और स्पेयर पार्ट्स की अगर मैं बात करता हूँ तो उस विषय में थोड़ा चर्चा करना चाहूँगा। थोड़ी सी वीडियो वीडियो जो है लंबा हो हो सकता है तो काइंडली लास्ट तक देखिए, आपको मतलब लगभग आइडिया मिल जाएगा कि बाइक आपको परचेस करना चाहिए या नहीं। अभी तो फिलहाल 180 बंद हो गया है और 160 आपको जो है 160 street आपको परचेस करना चाहिए नहीं। और 160 street जो है बिल्कुल कॉपी पेस्ट है 180 street का, सिर्फ इंजन कैपेसिटी जो है 180 है और वो वो है जो है 160 street है। तो अभी स्पेयर पार्ट्स की अवेलेबिलिटी अगर मैं करता हूँ तो बहुत ही सारी छोटी छोटी चीज़ें इसमें है जो कि सर्विस वालों के साथ भी अवेलेबल नहीं है। और देखिए ये एक मीटर है और मीटर में ये एक रबर लगता है, तो ये जो रबर अकबर एक बार आपका ख़राब हो गया ना तो ये सर्विस सेंटर भी नहीं मिलेगा। आप जहाँ पे भी ढूंढ लो ये नहीं मिलेगा, नहीं मिलता है। वो बोलते हैं कि ये आता ही नहीं है, एक बाइक के साथ ही आता है। तो ये एक इशू है। और इसमें फॉग जमा और होता जाता है, अगर आप बारिश के मौसम में इसको आपको ऐसे ही रखोगे तो फॉग उसके अंदर चला जाएगा, वो एक इशू है। और एक इशू है बैटरी इसका बहुत जल्दी ड्रेन हो जाता है। अगर आप एक या दो महीने के अंदर अंदर बाइक को चलाते नहीं हो तो वैसे रखते हो तो बैटरी इसका ड्रेन हो जाएगा। और दोबारा चार्ज करने के लिए आपको दोबारा जो है बैटरी वालों को देना पड़ेगा, वो आपको चार्ज करेंगे। तो इसके साथ साथ इसमें ये एक इशू आता है कि जो इंजन जो है वो थोड़ा सा हीट हो जाता है। मेरे केस में इंजन हीट हो जाता है, पता नहीं आप लोगों के हिसाब से वो होता होगा या नहीं। और कुछ लोगों को ये बाइक अच्छा भी लग सकता है, मैं मानता हूँ, उनको रेस्पेक्ट भी करता हूँ और मुझे भी ये बाइक अच्छा लगता है। लेकिन कुछ कुछ कमियाँ जो है मैं वही आपसे तैयार करना चाहता हूँ। अगर आप रूरल सिटीज़ में बिलोंग करते हो, अगर आप सिटीज़ में नहीं, अगर आप बड़े शहर से नहीं बिलोंग करते हो तो आप गाँव में रहते हो तो ये बाइक आपके लिए नहीं है। आप किसी मतलब दूसरी बाइक देख लो, या अगर आप पैसा बचाना चाहते हो तो कोई एफडी और कोई म्यूचुअल फंड में अच्छा सा इन्वेस्ट कर लो, लेकिन इस बाइक में इन्वेस्टमेंट मत करो। अगर आपको कोई भी बाइक और और एक बात, बजाज का जो है ना रीसेलिंग वैल्यू, अगर आप एक बार परचेज करते हो और उसको दोबारा सेल करते हो ना, तो बजाज का ही रीसेलिंग वैल्यू जो है बहुत ही कम होता है as compare to any other bike like Yamaha और सुजुकी और कोई हीरो का स्प्लेंडर भी देख लो, और हीरो का बहुत सारी बाइक जो है ग्लैमर और वो एक्सट्रीम वगैरह वो भी देख लो, लेकिन बजाज का ही बाइक जो भी आप परचेज करोगे, चाहे वो जितना भी सीसी हो, लेकिन उसका रीसेलिंग वैल्यू जो है बहुत ही कम आएगा। क्योंकि बजाज मैं मानता हूँ बजाज बहुत सारी कंट्रीज़ में बजाज एक बहुत ही अच्छा खासा बाइक है, और हमारा कंट्री जो इंडिया में ही बजाज जो है बहुत ही अच्छा बाइक है, नंबर वन बाइक है। लेकिन भाई उनका जो सर्विस है ना तो उसमें थोड़ा सा दिक्कत है। लेकिन अगर प्रॉपर सर्विस नहीं मिलेगा, आपको भी मैं बताता हूँ, अगर आपको मैं प्रॉपर सर्विस नहीं दूंगा एक प्रोडक्ट बेच के, तो आप मेरा प्रोडक्ट दोबारा नहीं खरीदोगे। मैं तो इस avenger 180 और avenger 160 दोबारा नहीं खरीदने वाला हूँ। जो भी मेरे दोस्त लोग हैं उनको अगर खरीदना चाहते हैं तो मैं उनको काइंडली कम्प्लीटली मैं मना करूँगा, डिसएग्री करूँगा। और बजाज ने इस बाइक के साथ कोई भी इम्प्रूवमेंट आज तक भी नहीं किया है, सिवाय डिज़ाइन कुछ मतलब कुछ एलिमेंट के बजाय कोई भी मतलब मेजर चेंजेस जो है वो नहीं किया है। वैसे की वैसे डिज़ाइन है, वैसे की वैसे टेल लैम्प है, वैसे की वैसे जो है आपको डिजिटल मीटर ये मिल जाएगा। ये भी डिजिटल नहीं है, अभी भी ये भी आना लगाता है। यहाँ पे छोटा सा डिजिटल मीटर दे के रखा है उन्होंने।
तो उन्हों उन्होंने ना जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो होता है उन पर ज़्यादा फोकस नहीं करते। तो बस यही था इस avenger 180 street के बारे में कुछ बातें। अगर आप परचेस करना चाहते हो avenger 180 street और avenger 160 street, हालांकि 180 street अभी बंद है, और अगर आप one one sixty street purchase करना चाहते हो तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको थोड़ा सा हेल्प मिला होगा इस वीडियो से। अगर आप कोई भी कमेंट और आपका कोई सुझाव करना चाहते हो तो नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।